वीडियो में हम लोग बात करेंगे SSC CHSL, फिर से बोल रहा हूँ SSC CHSL only. जो सिलेबस है 2022 का, अभी हाल फिलहाल में exam होगी चार महीने पाँच महीने बाद, उसकी चर्चा मैं करूँगा। सिलेबस आपको पता होनी चाहिए अगर कोई भी exam देने जा रहे हैं तो। रास्ता पता होगा तभी तो आप उस पर चल पाएंगे ना मेरे भाई। अगर रास्ता ही नहीं पता होगा तो आप तो आगे चल के भुला जाएंगे। तो वही है, रास्ता का बात कर रहा हूँ, मतलब सिलेबस, सिलेबस पता होना चाहिए, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, क्या छोड़ना है क्या पढ़ना है, सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो सब्जेक्ट वाइज हम लोग सिलेबस देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग आपके चार सब्जेक्ट होते हैं CHSL में, आपको भी पता होगा, reasoning, math, GK, GS and English, यही चार है। तो सबसे पहले हम लोग रीजनिंग का देखते हैं। रीजनिंग में बस इतना ही है जो दिख रहा है आपको स्क्रीन पे। टॉपिक वाइज देखें तो यहाँ पर देख लीजिए, क्लासिफिकेशन सबसे ज़्यादा आता है, कोडिंग डिकोडिंग एक आ क्वेश्चन मिल जाते हैं, matrix, Venn diagram, blood relation, non verbal, verbal reasoning, puzzle, analogy, paper folding method, word formation, direction and distance, verbal reasoning, sitting arrangement and series. ठीक है, नॉन वर्बल रीजनिंग में आपके वो फिगर आ जाएंगे, काउंटिंग फिगर्स वगैरह, जो फिगर से रिलेटेड डाइस वगैरह जितना भी होता है वो नॉन वर्बल रीजनिंग में आ जाता है। ठीक है, इतना ही आपको टॉपिक पढ़ना है, जिसमें से आपको क्लासिफिकेशन, एनालॉजी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर देखिए एक और भी है जिसको ब्लड रिलेशन वगैरह पढ़ लेना है। नॉन वर्बल रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं एक दो, तो वो भी पढ़ लेना है। मतलब जितने भी है ना सभी इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है किस पे, क्लासिफिकेशन, एनालॉजी एंड ये एक है सीरीज। ये तीनों आप करके ही जाना, ये तीनों से क्वेश्चन आ जाते हैं अच्छे खासे। तो एनालॉजी, क्लासिफिकेशन, सीरीज कर लेना। उसके बाद और भी सभी को करके जाना है, ऐसा नहीं कि आप सिर्फ यही तीनों करके गए। मतलब मैं कह रहा हूँ ये तीनों कम से कम आपके होने चाहिए। बाकी ये सारी चीज़ें भी पढ़ लेना, आप जहाँ से भी पढ़ो, यूट्यूब से पढ़ो, किसी का कोर्स पढ़ो, कोचिंग ले लो, ऑफलाइन ऑनलाइन कोचिंग, जो भी करना है आप कर लेना, लेकिन कंप्लीट करके जाना सिलेबस, नहीं तो exam में नहीं बनेगा भाई। जितना तुम मेरे समझते हो ना रीजनिंग को आसान, उतना आसान होता नहीं है। कहीं से पढ़ के ही जाना इसको, बिना पढ़े नहीं बनेगा। तो यहाँ पर देख लीजिए रीजनिंग में बस इतना ही है और इतना कर लेना, और इसमें टाइम बहुत कम लगेगा आपको, एक महीने भी पढ़ लेते हो तो कंप्लीट हो जाता है सिलेबस आराम से। उसके बाद हम लोग बात करते हैं जनरल अवेयरनेस जीके जीएस के बारे में। तो सबसे पहले जीके जीएस में क्या, current affairs. Current affairs आप जब exam आने वाला होगा तो एक महीने पहले स्टार्ट कर सकते हो और सारे current affairs एक महीने में पढ़ सकते हो। तो current affairs को सबसे लास्ट में पढ़ना, जब exam के एक महीने पहले, तो current affairs कर लोगे। उसके बाद स्टैटिक वाला पोर्शन मैं वीडियो अपलोड करते रहता हूँ तो उससे भी पढ़ सकते हो, या कोई और अदर टीचर्स है जहाँ से भी आप पढ़ना चाहते हो वहाँ से आप लोग स्टैटिक वाला पोर्शन कर लेना, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट फॉरवर्ड क्वेश्चन आते हैं। तो स्टैटिक जीके आपको पता होनी चाहिए। साइंस से भी क्वेश्चन आते हैं चार पाँच, तो ये भी पढ़ के ही जाना। ज़्यादातर बायोलॉजी से ज़्यादा आएंगे एंड फिजिक्स से ज़्यादा आएंगे, ठीक है। फिजिक्स एक रहेगा, केमिस्ट्री से एक दो रहेगा, बायोलॉजी से तीन चार रहता है, तो इस तरह से रहते हैं। स्पोर्ट्स से रहना, ये ये सभी स्टैटिक जीके में आ जाता है। Sports, books and authors, portfolios, ये सारी चीज़ें। हिस्ट्री में आपको मॉडर्न हिस्ट्री ज़्यादा पढ़ना है, बाकी इग्नोर कर सकते हो मिडवल एंड एंशिएंट को। मिडवल को तो पूरी तरह से इग्नोर कर देना, वहाँ से क्वेश्चन आता ही नहीं है। उसके बाद ज्योग्राफी आपको पढ़ के जाना है, ज्योग्राफी से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रहते तो इसको इग्नोर भी कर सकते हो, लेकिन पढ़ के जाना अगर टाइम है आपके पास तो। फिलहाल अभी जो वीडियो बना रहा हूँ तो exam आने में लगभग पाँच महीने का, तो पढ़ ही लेना अच्छा रहेगा। अवार्ड एंड ऑनर्स, ये भी स्टैटिक जीके का एक तरह से बोल सकते हैं पार्ट है, तो इसको भी कर लेना। याद करने वाली चीज़ें हैं सभी। स्पोर्ट्स हो गया, इंपॉर्टेंट स्कीम्स, महत्वपूर्ण योजनाएं, पीपल इन द न्यूज़, सुर्खियों में रहने वाले लोग, मतलब ये current affairs का पार्ट है। कल्चर एंड इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स से बहुत कम क्वेश्चन रहते हैं तो इसको इग्नोर कर सकते हो। तो यही सारे टॉपिक्स हैं जो आपको पढ़नी है, ठीक है। इंपॉर्टेंट इसमें क्या क्या है, स्टैटिक वाला सारा, स्टैटिक जीके हो गया, अवार्ड्स हो गया, बुक एंड ऑथर्स पोर्टफोलियोज, याद करने वाले सभी चीज़ें हैं, स्पोर्ट्स, ये सारे याद कर लेंगे। हिस्ट्री में मॉडर्न हिस्ट्री इंपॉर्टेंट है, current affairs तो है ही, क्योंकि जानते हो आजकल current affairs का क्रेज जो है बढ़ चुका है, तो current affairs करके जाना। उसके बाद SSC CHSL math का बात करते हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का। तो यहाँ पर देखिए आपके इतने ही है, इसमें आपका अर्थमेटिक और एडवांस दोनों आ जाता है। तो अर्थमेटिक्स में क्या क्या आएगा, अर्थमेटिक में आपको यहाँ पर देखिए, अर्थमेटिक में ratio, proportion, speed, time, distance, mensuration तो आ जाता है, इधर मेंसुरेशन नहीं है। अर्थमेटिक में ये दोनों है, फिर तीसरा ये है, चौथा ये है, पांचवा ये है, percentage interest, simple interest, compound interest, problems और एजेस। उसके बाद बाकी सारे number system, data interpretation, algebra, geometry, mensuration, average, simplification, सारे एडवांस के पार्ट है। तो ये एडवांस और अर्थमेटिक कुछ कुल इतने ही है, इससे ज़्यादा चैप्टर्स पढ़ना ही नहीं आपको। उसके बाद इंग्लिश का बात करते हैं। इंग्लिश में आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से क्वेश्चन रहते ही रहते हैं, तो इसको कम से कम कर लेना। पाँच नंबर के क्वेश्चन रहते हैं, पाँच दो नहीं दस नंबर के आपके क्वेश्चन रहेंगे, पाँच क्वेश्चन रहेंगे, हर क्वेश्चन दो नंबर का रहता है तो दस नंबर हो जाते हैं। तो इस पर मतलब पकड़ जो है ना मजबूत होनी चाहिए। फ्री के नंबर है भाई, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन फ्री के नंबर है। तो यहाँ पर देखो स्पेलिंग वाला, स्पेलिंग वाला अगर आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करते हैं ना तो स्पेलिंग अपने आप ठीक हो जाता है, तो इतना टेंशन नहीं लो, ये अपने आप हो जाएगा। और इसको याद क्या करोगे, कितना स्पेलिंग तुम याद करोगे, आपको जब आप कुछ पढ़ोगे किताब, नॉवल, न्यूज़पेपर, तो आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन ठीक हो जाएगा, स्पेलिंग अपने आप ठीक हो जाएगा। ये सारी चीज़ें, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, और यहाँ पर और भी सारी चीज़ें हैं ना, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स और बहुत सारी चीज़ें, उसको कहाँ से पढ़ेंगे हम लोग, कहाँ से? प्रीवियस ईयर बुक से पढ़ना है, याद करना है, डेली आपको याद करना है। तो आप लोग ये याद कर लीजिएगा। बाकी सारे जितने भी है यहाँ से लेकर के क्लोज टेंस फर्स्ट और sentence correction, fill in the blanks, active passive voice, narration, ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं और ये सभी ग्रामर के पार्ट है, तो सारी चीज़ें याद कर लेना। और इडियम एंड फ्रेजेस भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से कर लेना। तो ये तो इतना ही आपको पढ़ना है आने वाले exam 2022 में जो भी है SSC CHSL and MTS CGL के प्री में भी यही सारे रहते हैं, सेम रहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको पढ़ना है, ठीक है। अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ।